दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे चनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो यहां क्लिक करके हमारे चनल को सब्सक्राइब कर लें और इस नोटिफिकेशन बेल पर जरूर क्लिक करें जिससे कि आप हमारे आने वाले सारे वीडियो की नोटिफिकेशन अपने मुबाइल पर पार सकें तो चलिए आज हम एक ऐसे गाव की सेर करते हैं जहांके हर घर में आप हुआई जहास का आनन्द आणद उठा सकते हैं यकिन नहीं हो रहा हो मानो या ना मानो लेकन ये सच है ये गाव है जो वाकई में अग आजूबा है येकिनान एक बार गी तो किसी को भी यकीन नहीं होता कि इस गाउं के हर घर में ना सिर्फ एरपोर्ट है बलकि हवाई जहाज भी है आपको भी यकीन नहीं होगा लेकिन जब आप इसके बारे में जानेंगे तो आपकी आँखें भी खुले की खुली रह जाएंगी पहली बात तो इस तरह के गाउं को देखने जानने के लिए आपको साथ समंदर पार जाना भी नहीं पड़ेगा क्योंकि यह अजूबा अपने ही देश के एक गाउं में है और यह गाउं है पंजाब के जिला जलंदर में इस गाउं का नाम है लामरा जी हाँ यह वही गाउं है जहां हर घर में एक हवाई जहाज है और इसका नजारा आप कई किलो मिटर दूर से भी देख सकते हैं गौर तलब है कि इस गाउं के घरों की छटें एरपोर्ट सरीकी नजर आती हैं जहां एक हवाई जहाज खड़ा नजर आता है हम आपको बता दें कि यह हवाई जहाज असली नहीं है लेकिन इन्हें हर तरह से जान बूच कर बनाया गया है जिसे देखकर यह बिलकुल असली हवाई जहाज जहाज जैसा रिखता है यह भी जान लें कि इस गाउं के जहाज पर लोग इतने ज्यादा संपन हैं कि वो विद्वशों में ही रहते हैं और यहाँ पे इनके हवाई जहाज वाले खाली घर मौझूद है खास बात यह भी है कि इस अजवव के चलते यह गाउं अपने असली नाम लामरा की बजाए जहाज वाले गाउं के नाम से ज्यादा चर्चित हो रहा है सिर्फ इस गाउं के जहाज देखने के लिए विदेशों से भी अंग्रेज यहां पर आकर प्रमण करते हैं यह गाउं ना सिर्फ आस पास के लोगों के लिए बलकि दुनिया भर के लिए अब एक आकरशन का किंद्र बन चुका है इतना ही नहीं इस गाउं में रहने वाले लोगों ने अपने घरों के च्छतों की बजाए जहाजों को एर इंडिया नाम तक दे दिया है ताकि एक देशी पन का भी एहसास हो सके और इंडिया का भी नाम बना रहे दोस्तों यह एक बिल्कुल अनोखा प्रेयोग है जो किसी भी गाउं के द्वारा किया गया है लेकिन भारत में ऐसे कई गाउं हैं जहां पर कुछ ना कुछ अनोखा मिल जाएगा आज के वीडियो में इतना ही अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेर करना ना भूलें हम मिलेंगे आपको एक ऐसे ही नए वीडियो के साथ तब तक के लिए आप सभी को नमशकार